नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। सीरियल Anupama की ग्रिपिंग स्टोरी लाइन हर फैंस को बेहद पसंद आ रही है, तभी तो सीरियल एक लंबे वक्त से ऑडियंस का अटेंशन खींचने में कामयाब हो रहा है अपने क्रिएटिव प्लॉट और ट्विस्ट और टर्न से। सीरियल देखने वाले हर एक शख्स को ऑन गोइंग प्लॉट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, जहां समर और डिम्पी की शादी में Anuj और Anupama का सामना एक दूसरे से हो चुका है और ये मुलाकात आगे क्या रुख लाती है ये देखने का हर फैंस को बेसब्री से इंतजार है। लेकिन अब क्योंकि Anuj और Anupama सामने आ चुके हैं, ये देखकर वनराज और Maya की भी धड़कनें तेज हो गई हैं। Maya किसी तरह नहीं चाहती कि Anuj Anupama की तरफ खिंचाव महसूस करे और हर मुमकिन कोशिश करती है दोनों को दूर रखने की। वहीं वनराज भी कोई खास खुश नहीं जताएगा। स्टार प्लस के Anupama के रिसेंट एपिसोड में आप देखेंगे कि समर और डिम्पी की शादी की पूजा में एक तरफ समर की ओर से वनराज और Anupama बैठेंगे तो वहीं दूसरी तरफ डिम्पी की ओर से Anuj के साथ Maya बैठ जाएगी। अब Maya शांत बैठने वालों में से तो है नहीं, वो ज़रूर कुछ ऐसा करेगी कि Anupama और परेशान हो जाए। लेकिन इन उलझनों में कुछ ऐसा भी होगा जो ऑडियंस को काफ़ी पसंद आने वाला है। Anupama के साथ अपनी ज़िंदगी में अच्छा वक्त गुजार चुका Anuj चुपके से Anupama से बात करने की कोशिश करेगा और उससे मिलने जाएगा। Anuj धीरे धीरे Anupama के पीछे कमरे में पहुंच जाएगा, लेकिन वनराज Anuj को ऐसा करते हुए देख लेगा। Anupama Anuj से कहेगी, मैं जानती थी आप मुझसे बात ज़रूर करेंगे। बैकग्राउंड में म्यूजिक भी बजेगी। लेकिन इन दोनों के बीच में आने वाली Maya कुछ बहुत भाप लेगी और सोच में पड़ जाएगी कि आखिर दोनों गए तो गए कहाँ। Maya सोचेगी कि Anuj भी नहीं है, Anupama भी नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि दोनों एक साथ हैं। आखिर सबसे छुप कर यूं अकेले Anuj Anupama से क्या बात करने पहुंचा। Anuj को Anupama के पीछे जाता देख वनराज क्या एक्शन लेगा, क्या वो चुप रहेगा? Maya अब क्या और कौन सी नई चाल चलेगी? क्या Anuj और Anupama के फासले और बढ़ेंगे या दूरियां मिटेंगी या और बढ़ेंगी? कितना हाई वोल्टेज ड्रामा से भरा होने वाला है समर और डिम्पी की शादी का सफर? इन सब सवालों के जवाब पाने के लिए देखते रहें स्टार प्लस का फेमस शो Anupama। अभी के लिए इतना ही, जुड़े रहें AajKiKhabar के साथ।